एक होटल में एक छोटी सी बच्ची आठ साल की, वो जाती है आइसक्रीम खाने के लिए। तो ऐसे ही जब रेस्टोरेंट में जाती है, वहाँ पर जाने के बाद वो टेबल पे बैठती है तो वेटर आता है। वेटर से पूछती है मेन्यू देखकर, बड़ी वाली आइसक्रीम कितने की है? तो वेटर बताता है, ये पंद्रह रुपए की है। अच्छा, बच्ची सुनकर फिर उसका रंग वो हो जाता है कि फीका पड़ जाता है। फिर वो देखती है कि चीज़ छोटे वाली आइसक्रीम कितने की है। वेटर गुस्से से बोलता है, तेरह रुपए की है। तो उसके बाद में फिर वो लड़की कहती है, चलो ठीक है अंकल, आप ये छोटे वाली आइसक्रीम ले आओ। तो वो वेटर जाता है, आइसक्रीम लेकर आता है। आने के बाद वो लड़की बड़े प्यार से आइसक्रीम खाती है। खाने के बाद जब वो जाती है, बिल वहाँ पे रख के जाती है। उसके जाने के बाद वो वेटर देखता है कि पता नहीं कहाँ कहाँ से बच्चे आ जाते हैं, घर वाले कैसे भेज देते हैं। उसके दिमाग में वेटर के काफ़ी कुछ चल रहा था कि पैसे होते नहीं हैं, खाने आ जाते हैं, ये वो, ऐसे बहुत कुछ चल रहा था। और जब वो वेटर वहाँ पे पैसे लेने के लिए उसके टेबल पर गया तो लड़की वहाँ से जा चुकी थी। तो वहाँ पे उसने क्या किया था, उसने तेरह रुपये अपने अलग से रखे हुए थे जो उसने आइसक्रीम खाई थी, और दो रुपये जो थे उसने वो अलग से रखे हुए थे, वो वेटर की टिप के लिए दिए हुए थे उसने। उसके पास पैसे पूरे थे, वो बड़ी आइसक्रीम भी खा सकती थी, लेकिन जो उसके संस्कार थे उसको ये पता था कि मैं चाहे कुछ दूसरों के लिए ज़्यादा नहीं कर सकती, लेकिन जितनी हिम्मत है मैं उतना तो करूँ। वो छोटी सी बच्ची ने बहुत अच्छा मैसेज दिया कि हम अपने लिए जितना करते हैं उससे चाहे आधा हिस्सा ही दूसरों की help करें, दूसरों की खुशी के लिए कुछ करें, तो उसमें भी हमें खुशी ही मिलेगी।